नमस्कार, मैं रवि कुमार, आप देख रहे हैं UPNEWS21। आगामी लोकसभा का चुनाव होने वाला है। इस समय इलेक्ट्रोल बॉन्ड को लेके तमाम मुद्दों को लेके इस समय सियासी में हलचल मचा हुआ है। वहीं घोसी सीट जो है हमेशा चर्चा का विषय बना होता है। वहीं राजभर समाज को जो कहा जाता है कि लगभग 4-5 लाख के आसपास घोसी लोकसभा में वोट है राजभर समाज की। वहीं के पूर्व सांसद हरिनारायण जी हमारे साथ मौजूद हैं। हम इनसे जानते हैं जो राजभर समाज की जो बात होती है कि अभी तक वहाँ की प्रत्याशी को डिक्लेयर नहीं किया गया है, क्या अगला प्रत्याशी या अगला चेहरा लोकसभा के टिकट पे प्रत्याशी हरिनारायण जी हो सकते हैं या नहीं हो सकते हैं? सर, अपना परिचय दे दीजिए।
मेरा नाम हरिनारायण राजभर है। मैं घोसी से 2014 में सांसद बना, 2019 में लड़ा तो आपके संयुक्त मोर्चा बनकर सपा बसपा का एक प्रत्याशी आया अतुल राय, तो वह हमसे जीत गए और मैं एक लाख डेढ़ लाख वोट अधिक पा करके 2014 से अधिक पा करके चुनाव हार गए। ये हमारा परिचय है। मैं उत्तर प्रदेश सरकार में कल्याण सिंह के ज़माने में तीन विभागों के राज्य मंत्री थे, जेल विभाग, ग्राम विकास, ग्रामीण अभियंत्रण सेवा, और उसके बाद 2014 में मैंने सांसद बना।
सर, सुनने में आता है कि घोसी लोकसभा क्षेत्र में राजभर समाज जो है काफ़ी संख्या में है और वहाँ का अभी तक टिकट कंफर्म नहीं हुआ। क्या लगता है भारतीय जनता पार्टी आप पे भरोसा करेगी? क्या आपका चेहरा हो सकता है या नहीं हो सकता है?
ये तो भारतीय जनता पार्टी पर डिपेंड करेगा कि मेरे पर भरोसा करेगी नहीं करेगी, वो तो उनके निर्णय पर है भाजपा के। मगर सी घोसी क्षेत्र से आईबी रिपोर्ट मेरे पक्ष में गया है, कार्यकर्ता का रिपोर्ट मेरे पक्ष में गया है, यानी सारे अध्यक्ष प्रदेश यानी मंडल अध्यक्षों का रिपोर्ट हमारे पक्ष में गया है, जनता का रिपोर्ट भाजपा की एजेंसियां रिपोर्ट ली हैं वो भी मेरे पक्ष में गया है। माने जो भी रिपोर्ट गया है सब हमारे पक्ष में गया है, नंबर एक पर मेरे पक्ष में गया है।
वही उत्तर प्रदेश में राजभर समाज की बात करें तो सबसे बड़ा जो ठेकेदार कहा जाता है, राजभर का नेता कहा जाता है, omprakashrajbhar का नाम जरूर आता है। राजभर के नाम, omprakashrajbhar के नाम चर्चा के विषय बहुते बार इसलिए बनता है कि इधर कभी कभी उधर, कभी इस पार्टी में कभी उस पार्टी में। वहीं omprakashrajbhar को इस समय भारतीय जनता पार्टी वर्तमान में मंत्री बना देती है और उनके बेटे जो अरविंद राजभर हैं, सुनने में आ रहा है कि उनको प्रत्याशी बनाया जाएगा। उन्होंने प्रचार प्रसार भी अपना चालू कर दिया था। क्या लगता है ये घोसी से अरविंद राजभर को प्रत्याशी बनाया जाएगा?
omprakashrajbhar बिहार जाति से बिलोंग करते हैं। एक बिहार जात होती है जो चंदौली वगैरह की तरफ, बनारस की तरफ पाई जाती है। बिहार जाति से बिलोंग होते हैं। जब हमने दो हज़ार अंठानवे में, उन्नीस सौ अंठानवे में जब महाराजा सुहेलदेव की मूर्ति की स्थापना कराया नूर मंजिल तिराहा लखनऊ में, यानी भाजपा सरकार में, और तभी सुहेलदेव का इतिहास जो है यानी भारतीय इतिहास में आया। उस समय सुहेलदेव ये omprakashrajbhar रिक्शा और तांगा चलाते थे बनारस में। तो इन्होंने राजनैतिक पार्टी बना करके और पूर्वांचल में आकर रसड़ा में अपने को राजभर शब्द से संबोधित किया और इधर के सभी राजभरों को राजभर कह करके गुमराह किया और सुहेलदेव जी की मूर्ति का सुहेलदेव जी के नाम पर पार्टी चलाए और लगे ये करने से इस पूर्वांचल के सभी राजभर ये समझे कि ये राजभर है और सुहेलदेव जी की अपनी पार्टी बनाया है, तब से इनके चक्कर में आ गए। उसके बाद यह टिकट कसम खाया यहाँ के राजभरों को कि न हम न हमारे बच्चे कभी चुनाव राज चुनाव मैदान में नहीं आएंगे। <coughs> उसके बाद इन्होंने जिला पंचायत का चुनाव लड़ने में पैसा लिया प्रत्याशियों से।
तो आपका ये कहना है कि जो omprakashrajbhar हैं ये राजभर समुदाय से नहीं आते हैं, नहीं, लेकिन राजभरों का वोट लेने के लिए हाँ, अपना खुद का परिचय हाँ। समाज में राजभर बनाए हैं।
हाँ बनाए और लगे चुनाव लड़ने प्रत्याशियों को जिला पंचायत, जिला परिषद, एमपी, एमएलए, तो सारे प्रत्याशियों से बहुत व्यापक पैमाने पर इसने रुपया लिया और उन्हीं को टिकट दिया जिससे रुपया लिया। किसी राजभर व्यक्ति, व्यक्ति को किसी को टिकट नहीं दिया। सिर्फ अपने लड़ रहा है, अपने बच्चों को लड़ा रहा है और, और किसी को नहीं। तो इन्होंने ब्लैकमेल किया। अब इधर के दौर में अब इसका एक बार भाजपा से गठबंधन हो गई दो हज़ार सत्रह में, इसको कुछ टिकटें मिली, उसको बेचा ओचा। omprakashrajbhar इसके पास पैसा हो गया, किसी राजभर को नहीं लड़ाया।
सर, हम आपको रोकना चाहेंगे, भारतीय जनता पार्टी में आप भी नेता हैं, पूर्व सांसद भी रहे हैं, और उस समय भारतीय जनता पार्टी में इस समय omprakashrajbhar जो आपके समुदाय राजभर समुदाय से जो कह रहे हैं कि इस समय जो उत्तर प्रदेश में सुना जा रहा है कि राजभर omprakashrajbhar वो राजभर समुदाय से भी आते हैं, आपके ही पार्टी में इस समय मंत्री हैं, तो इतनी नाराज़गी क्यों सर?
किसको नाराजगी?
जो अभी omprakashrajbhar को लेके आप कह रहे हैं,
नाराजगी तो है, बिहार है, हम क्यों नाराज होंगे? नाराज तो इस प्रदेश का धोखा क्या राजभर नाराज हैं।
समाज के साथ उन्होंने धोखा किया है।
<coughs> एक बार मैं बताया ना आप, एक बार भाजपा से गठबंधन किए 2017 में, इन्होंने टिकट पाए, बेचे वचे, बेचे खरीदे, उसके बाद भाग गए वहाँ से, आए सपा के साथ 2022 में गठबंधन किए और राजभरों को के शराबी कहा। और दूसरी बात यह है कि भारतीय जनता पार्टी को बहुत गाली दिया, यानी नरेंद्र मोदी को कहा कि मैं अगर हिंदू दुनिया में कोई झूठ बोलने वाला है तो जिसका नाम नरेंद्र मोदी है। और इनको अमित शाह को बहुत उल्टा सीधा गाली दिया उनको।
तो जब सर रोकना चाहेंगे आपको, जब प्रधानमंत्री हैं उनको ये गाली देते हैं, फिर भारतीय जनता पार्टी अपने में इनको गठबंधन में ले लेती है, मंत्री बना देती है, भारतीय जनता पार्टी की इतनी आवश्यकता क्या होती है?
पहले तो सुन लीजिए, जब इन्होंने अमित शाह को गाली दिया, नरेंद्र yogiadityanath जी को इन्होंने भीख मांगने का ट्रेनिंग दिया, मंचों से भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं को यह कहकर गाली दिया कि भाजपा के कार्यकर्ता जहीं जहां अगर मिल जाएं तो इनको जूता से मारो, वो सारी बातें कहा है, गाली दिया है। उसके बाद इससे इनसे गठबंधन टूट गई, ए, ए, सपा से गठबंधन इसकी टूट गई और फिर भारतीय जनता पार्टी के पास गया। तो भारतीय के भारतीय जनता पार्टी के पास इस समय गठबंधन हो गई। इसको एक एमएलसी मिला है और इसको मंत्री बनाया गया। हाँ, इसको एक यानी कहा जा रहा है कि घोसी से ये इसका लड़का जो है अरविंद राजभर बी आर जो है उथू पर भाजपा के टिकट पर चुनाव लड़ेगा। इसको देख करके पूर्वांचल के राजभर जो हैं ये बहुत नाराज हुए हैं, क्योंकि वो जान गए कि ये तो बिहार है, इसके वजह से हमारा आरक्षण फंसा है, इसके मतलब चूँकि इसके वजह से जो राजभरों को भाजपा द्वारा आरक्षण मिलने वाला था वो नहीं मिला, खतरे में है। अब चूँकि राजभर भी जागरूक हो गए हैं ना, उनको जानकारी हो गई कि हमारे साथ क्या हो रहा है, और ये प्रमाणित करके कि राज भारतीय जनता पार्टी ये जान गई है कि सारे राजभरों का यही नेता है, सारे राजभरों का ये ठेकेदार है, अगर इसको हम तोहफा देते हैं तो हम और राजभरों को कुछ भी ना दें और भाजपा में जो काम कर रहे हैं राजभर कार्यकर्ता उनको कुछ भी ना दें तो ये हमको वोट दिलवा देगा। अब राजभर कार्यकर्ता इस बात को मान रहा है कि हमारी ठेकेदारी यानी हमारा जो हिस्सेदारी है यह अब सब omprakashrajbhar को मिलेगा और हम राजभर कार्यकर्ताओं का भाजपा में उपेक्षा हो रही है। वो अपना अपमान समझ रहा है और अपना हक तलफी समझ करके अब वह जो है पूरे पूर्वांचल के राजभर जो है अब विद्रोह के स्थिति में आ रहा है और अपने को नाराज हो रहा है और ओम प्रकाश के खिलाफ, ओम प्रकाश को के खिलाफ जो है यह हरा कर साबित करना चाहता है कि हम ओम प्रकाश के मुट्ठी में नहीं हैं। ओम प्रकाश जाति का बीआर है, एक बीआर कभी राजभर का ए, भला नहीं चाहेगा। और इसका वजह कि एक बीआर को, जबकि अब इस समय जो है राज भाजपा जो है ये जाति परंपराओं को मानते हुए टिकट दे रही है, तो अब राजभर उत्तर प्रदेश का यह सोच रहा है कि एक बीआर को टिकट दिया जा सकता है, मगर भारतीय जनता पार्टी राजभर को टिकट नहीं देगी। इससे बड़ा हम लोगों का अपमान और ये हक तलफी और हम लोगों के साथ बेईमानी और क्या हो सकती। इसलिए राजभर नाराज हो रहा है और भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ जा रहा है। रहा सवाल omprakashrajbhar का घोसी लोकसभा क्षेत्र में, तो घोसी लोकसभा क्षेत्र के भारतीय जनता पार्टी कार्यकर्ता और भा वहाँ का वोटर, bjp वोटर, ये कसम खा लिया है कि मैं omprakashrajbhar को जमानत तो एक अलग बात है, मैं उससे भी बदतर स्थिति में हरा कर भेजेंगे, ये संकल्प बना लिया है। और उसी के वजह से जबकि दारा सिंह चौहान उपचुनाव लड़े थे, सपा से यानी इस्तीफा दे करके आए थे, और वो बेचारे किसी को कुछ नहीं कहते, वो एक अच्छा शरीफ आदमी है, मगर इसने उनके मंच पर जा कर के चुनाव पीरियड में भाषण दिए ओम प्रकाश बीआर और उल्टा सीधा लोगों को बदजबानी बोला। इसके वजह से उस बेचारे को पूरा उत्तर प्रदेश सरकार उनके सहयोग में काम किया। फिलहाल वो बेचारे को बुरी हार हारनी पड़ी। सवाल इस बात का है कि किसी भी कीमत पर भारतीय जनता पार्टी के जो कार्यकर्ता हैं, भले ऊपर के नेता कितना हो इसको पैसा दें ओम प्रकाश को, और कितना हो गाली बर्दाश्त करें, मगर घोसी लोकसभा क्षेत्र यानी पूर्वांचल के जनता जो है इसकी गाली को क्षमा नहीं करेगी।
भारतीय जनता पार्टी के में आप रहे और घोसी से पूर्व में भी सांसद रहे, और जब आप भारतीय जनता पार्टी के नेता हैं तो प्रधानमंत्री की बात करेंगे। प्रधानमंत्री जब 2019 का लोकसभा का चुनाव था तो उन्होंने बड़े बड़े मंचों से, टीवी चैनलों पे, नेशनल मीडिया पे उन्होंने दावा कर रहा था कि साढ़े तीन सौ का पार होगा, और उन्होंने साढ़े तीन सौ का पार करके दिखाया भी। अब उनका नारा है कि 400 का पार। क्या लगता है इस बार क्या समीकरण रहेगी चुनाव की?
देखिए भाई साहब, ये तो राष्ट्रीय नीति है, अब प्रधानमंत्री जी जानते हैं, मगर हमको हमको इस बात का चिंता है कि घोसी एक जीती हुई सीट है। प्रधानमंत्री को प्रधानमंत्री बनाने के लिए एक एक सीट की ज़रूरत है। हम लोग इसके लिए लगे हुए हैं, मगर पता नहीं भाजपा की वरिष्ठ नेतृत्व को क्या लगा हुआ है कि एक जीतती हुई सीट को एक हारने वाले प्रत्याशी को चुनाव लड़ा रही, जबकि वो सीट हार जाएगी। और भारतीय जनता पार्टी का हम ही नहीं, कोई भी कार्यकर्ता अगर चुनाव लड़ेगा तो सीट को बम्पर बहुमत से चुनाव जीतेगा।
मतलब आपका कहना है कि भारतीय जनता पार्टी omprakashrajbhar के जो बेटे हैं अरविंद राजभर, उन पे भरोसा करती है और प्रत्याशी बनाती है तो जीता हुआ सीट वो हार जाएंगे।
हार जाएंगे, हार जाएंगे। जीती हुई सीट हार का तमाम रिपोर्ट केंद्र को जा रहा है, हारी हुई सीट हार जाएगा वो निश्चित। वो ओम प्रकाश के परिवार का कोई भी व्यक्ति अगर चुनाव लड़ता है तो बुरी हार का सामना करना पड़ेगा। अगर भाजपा का कोई भी कार्यकर्ता अगर चुनाव लड़ता है तो उसकी जीत को कोई रोक नहीं सकता।
वही बाबूजी का कहना है कि वहाँ पे अरविंद राजभर को प्रत्याशी ना बना के भारतीय जनता पार्टी के कोई भी छोटा बड़ा कोई भी वहाँ पे समर्थक हो, कार्यकर्ता हो, उसको वहाँ प्रत्याशी भारतीय जनता पार्टी बनाती है तो चुनाव आसानी से जीत जाएगा। लेकिन वही वर्तमान में जो मंत्री omprakashrajbhar के बेटे अरविंद राजभर की जो सुनने में आ रहा है कि टिकट हो जाती है तो बाबूजी का कहना है कि साफ साफ वो चुनाव वहाँ पे हार सकते हैं और जमानत जब्त भी हो सकती है। वही जब हम लोग दिल्ली की बात करें, केंद्र की बात करें तो उत्तर प्रदेश की बात जरूर करेंगे, और जब उत्तर प्रदेश की बात होती है तो समाज पूर्वांचल की बात जरूर करेंगे कि पूर्वांचल ही प्रदेश में मुख्यमंत्री बनाती है और उत्तर प्रदेश ही केंद्र में प्रधानमंत्री बनाता है। और घो, जो घोसी सीट है उसको लेकर काफ़ी हलचल मचा होता है। वही हम
अब मैं तो आपसे कहा कि bjp का कोई भी कार्यकर्ता अगर टिकट पाएगा तो चुनाव जीतेगा। मैं पूरे कार्यकर्ताओं की बात करता हूँ जी।
वही बाबूजी का भी मानना है जो पूर्व में वहाँ पे सांसद रहे हैं घोसी से harinarayana राजभर जी, राजभर समाज से आते भी हैं। और बहुत बाबूजी बहुत एक बड़ी बात हमारे चैनल पे कहा कि जो omprakashrajbhar जो राजभर समाज का ठेकेदार बनते हैं, नेता बनते हैं, वो राजभर है ही नहीं, वो वो बिहार हैं, वो बिहार जाति से हैं, राजभर समुदाय से नहीं है।
बिहार का
राजभर समुदाय को बस एक, एक टाइटल, एक नाम लेके उस नाम पे वो अपना राजनीति सेकते हैं, राजनीति में अपना आगे बढ़ते हैं।
रा, रा, राजभरों को गुमराह किया है।
अच्छा, राजनी जो राजभर समाज है उनको गुमराह किया omprakashrajbhar ने, ऐसे तमाम इनकी बातें कहनी है omprakashrajbhar को लेके। लेकिन कहीं ना कहीं बाबूजी को ये चीज़ लगता है क्योंकि पूरी जीवन बीत गई राजनीति करते करते, बुढ़ापा का समय आ गया और बहुत वरिष्ठ नेता भी रहे।